नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में MPGK के PREVIOUS YEARS QUESTION SERIES का यह तीसरा वीडियो होगा, जिसमें व्यापम द्वारा 2015 से 2021 तक की समस्त परीक्षाओं में पूछे गए MPGK के क्वेश्चन को समाहित किया गया है। और आज के इस वीडियो में 2015 में पूछी गई परीक्षाओं को के क्वेश्चनों को लिया गया है। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर और देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का कौन सा जिला, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश का कौन सा जिला महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ दोनों राज्यों की सीमा पर स्थित है? मतलब कि वह जिला बताना है जो कि महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ दोनों को छूता है या दोनों राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करता है। तो इसका सही आंसर होगा बालाघाट। बालाघाट वह जिला है जो महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ दोनों ही राज्यों को टच करता है। अब एक्सप्लेनेशन देखते हैं इस क्वेश्चन का। अब बालाघाट की मध्य प्रदेश के मैप में स्थिति कहाँ है? तो बालाघाट जिला आता है मध्य प्रदेश के दक्षिण में, यहाँ पर है बालाघाट जिला। बालाघाट जिला यहाँ पर है और बालाघाट की सीमा छूती है, नीचे आएगा महाराष्ट्र और यहाँ छत्तीसगढ़। तो महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ दोनों को स्पर्श करता है बालाघाट जिला। इसके अलावा मध्य प्रदेश के ऐसे समस्त जिले देख लेते हैं जो कि किसी दो राज्यों को स्पर्श करते हैं। तो उसके बाद बालाघाट के बाद एक अन्य जिला है सिंगरौली। तो सिंगरौली की सीमा नीचे से तो छत्तीसगढ़ को स्पर्श करती है और ऊपर साइड यहाँ पे आ जाता है उत्तर प्रदेश। मतलब कि ये जो सीमा है इसके नीचे आएगा छत्तीसगढ़ और यहाँ पे ऊपर उत्तर प्रदेश। तो सिंगरौली जिला स्पर्श करता है उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ को। इसी के साथ दो दूसरे ज़िले देखते हैं, एक है मुरैना और एक है शिवपुरी। तो मुरैना और शिवपुरी दोनों स्पर्श करते हैं राजस्थान को और उत्तर प्रदेश को। यहाँ से लेके ये वाला जो एरिया है इतना पूरा, ये है उत्तर प्रदेश, तो यूपी और इधर का एरिया है राजस्थान। तो यूपी और राजस्थान को स्पर्श करते हैं मुरैना और शिवपुरी। इसके अलावा आपको पता होगा कि मध्य प्रदेश के मात्र दो ही ज़िले ऐसे हैं जो कि गुजरात को स्पर्श करते हैं। तो गुजरात को छूने वाले मध्य प्रदेश के दो ज़िले कौन से हैं? यहाँ पे गुजरात राज्य, तो ऊपर आता है झाबुआ और नीचे अलीराजपुर। मात्र दो ही ऐसे ज़िले हैं जो कि गुजरात राज्य की सीमा को टच करते हैं, उनके नाम है झाबुआ और अलीराजपुर। अब यहीं से आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ऊपर आता है हमेशा झाबुआ और नीचे है अलीराजपुर। ये राज्य गुजरात, गुजरात के नीचे जो स्पर्श कराता है वो है महाराष्ट्र। तो अलीराजपुर जो ज़िला होगा वह टच करता है गुजरात को और महाराष्ट्र को, अर्थात गुजरात और महाराष्ट्र दोनों ही राज्यों की सीमाओं को स्पर्श करने वाला ज़िला है अलीराजपुर। और झाबुआ, झाबुआ जो ज़िला है वह राजस्थान और गुजरात की सीमा को स्पर्श करता है। तो हमने सारे ऐसे ज़िले देखे जो कि अलग-अलग राज्य की सीमाओं को टच करते हैं। कौन-कौन से थे एक बार फिर से देख लेते हैं। तो बालाघाट हो गया है महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ को स्पर्श करने वाला, सिंगरौली टच करता है यूपी और छत्तीसगढ़ को, मुरैना और शिवपुरी दो ज़िले हैं जो कि राजस्थान और उत्तर प्रदेश को टच करते हैं। झाबुआ स्पर्श करता है गुजरात और राजस्थान को। नीचे आता है अलीराजपुर जो कि गुजरात और महाराष्ट्र को, मतलब कि कॉमन रहेगा झाबुआ और अलीराजपुर में गुजरात। झाबुआ की स्थिति ऊपर है तो यहाँ से टच हो जाएगा राजस्थान, और अलीराजपुर की स्थिति नीचे की ओर है तो गुजरात के साथ इसमें प्लस होगा महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन से स्थान पर चांदनी ताप विद्युत केंद्र स्थित है? तो चांदनी ताप विद्युत केंद्र कहाँ पर स्थित है? चांदनी ताप विद्युत केंद्र स्थित है बुरहानपुर जिले में या बुरहानपुर शहर में। चांदनी ताप विद्युत केंद्र कहाँ स्थित है? बुरहानपुर जिले में। इसके बारे में अदर फैक्ट्स देखते हैं। तो सबसे पहले तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि बुरहानपुर में जो स्थित है चांदनी ताप विद्युत केंद्र, वह इसकी स्थापना कब हुई थी? तो यह मध्य प्रदेश का प्रथम विद्युत केंद्र है। इसकी स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ तिरपन में। चांदनी ताप विद्युत केंद्र कहाँ पे स्थापित है? बुरहानपुर में। यह मध्य प्रदेश का प्रथम विद्युत केंद्र है जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में। और मध्य प्रदेश में पहली बार बिजली बनाने का जो भी केंद्र स्थापित हुआ था वह यही था। और पहला बिजली बनाने का केंद्र तापी आधारित था और जो जल विद्युत केंद्र था वह था मंदसौर में, जो कि उन्नीस सौ बासठ में स्थापित किया गया था। इसके अलावा है कि मध्य यहाँ जो बुरहानपुर का चांदनी ताप विद्युत केंद्र है, इससे जो बिजली बनती है उसका उपयोग काय में होता है? तो इसकी विद्युत का प्रयोग किया जाता है नेपा नगर के कागज़ कारखाने में। नेपा नगर के कागज़ कारखाने में इसका उपयोग किया जाता है और इसकी क्षमता कितनी है? तो सत्रह मेगावाट, सत्रह मेगावाट इसकी क्षमता है। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी किसे कहते हैं? जब हम विद्युत या ऊर्जा से रिलेटेड पढ़ रहे हैं तो ऊर्जा राजधानी, तो मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी है सिंगरौली। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी है सिंगरौली। मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी है सिंगरौली। और इसके बारे में हमने पढ़ा है कि इसकी सीमा किस किस दो जिलों को टच करती है, यह यूपी और छत्तीसगढ़ को स्पर्श करती है। ऊर्जा राजधानी सिंगरौली इसलिए कहते हैं क्योंकि यहाँ पर बाईस सौ साठ मेगावाट का एक प्लांट बना लगा हुआ है, जो जिसका नाम क्या है? विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र। सिंगरौली में स्थित है विंध्याचल ताप विद्युत केंद्र, जिसकी क्षमता है बाईस सौ साठ मेगावाट। फिर हम देख लेते हैं कि मध्य प्रदेश में विद्युत प्रदाय अधिनियम कब बना। तो मध्य प्रदेश में विद्युत प्रदाय अधिनियम स्थापित किया गया था उन्नीस सौ अड़तालीस में, और इसी के साथ स्थापना हुई जबलपुर में मध्य प्रदेश विद्युत मंडल की। और मध्य प्रदेश विद्युत मंडल की स्थापना जबलपुर में ही उन्नीस सौ पचास में, और इस भवन का नाम है शक्ति भवन। फिर मध्य प्रदेश ग्रामीण विद्युतीकरण निगम, निगम की स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ साठ में स्थापित किया गया मध्य प्रदेश ग्रामीण विद्युतीकरण निगम। मध्य प्रदेश ग्रामीण विद्युती विद्युतीकरण निगम उन्नीस सौ साठ में स्थापित हुआ और यह है भोपाल में स्थित। हमने क्या देखा कि मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ पचास में जबलपुर में स्थापित किया मध्य प्रदेश विद्युत मंडल, फिर उन्नीस सौ साठ में स्थापित किया मध्य प्रदेश विद्युतीकरण निगम जो कि भोपाल में स्थित है। नेपा नगर में जो कागज़ कारखाना है उसके लिए जो विद्युत प्राप्त होती है वह होती है चांदनी ताप विद्युत केंद्र से। चांदनी ताप विद्युत केंद्र स्थित है बुरहानपुर में, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन में, और यह मध्य प्रदेश का प्रथम ताप विद्युत केंद्र है।
फिर मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी देखिए सिंगरौली, जहाँ पर 2260 मेगावाट का विंध्याचल तापीय विद्युत केंद्र स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश खुशहाली मंत्रालय की स्थापना का अनुमोदन देने वाला भारत का राज्य है। तो आपको पता होगा खुशहाली मंत्रालय की स्थापना करने वाला पहला राज्य है मध्य प्रदेश। तो इसका सही आंसर होगा मध्य प्रदेश प्रथम राज्य है जिसने खुशहाली मंत्रालय का स्थापना के जो कि ये कार्यक्रम था उसको अनुमोदन दिया था। इसके बारे में अदर फैक्ट देखते हैं। तो हैप्पीनेस मिनिस्ट्री या खुशहाली मंत्रालय किसके शासनकाल में बना गया था? तो खुशहाली मिनिस्ट्री बना था श्री शिवराज सिंह चौहान सीएम थे और इन्होंने कहा था कि मध्य प्रदेश में खुशहाली मंत्रालय की स्थापना की जाएगी। और जो हैप्पीनेस इंडेक्स है, हैप्पीनेस इंडेक्स बनाने के लिए आईआईटी खड़गपुर और मध्य प्रदेश सरकार के मध्य एक एमयू साइन हुआ है, जो कि हैप्पीनेस इंडेक्स तैयार कर रही है। हैप्पीनेस मिनिस्ट्री इसी के अंतर्गत एक आनंदम विभाग या आनंदम विभाग की स्थापना की गई। ये कब की गई थी? तो सन 2016 में। अब आनंदम विभाग किस किसके अंतर्गत कार्य करता है? तो आनंदम विभाग कार्य करता है अध्यात्म विभाग के अंतर्गत। तो हैप्पीनेस मिनिस्ट्री श्री शिवराज सिंह चौहान के शासनकाल में और जो आनंदम विभाग है वह अध्यात्म विभाग के अंतर्गत या इसके निगरानी में कार्य करता है। आनंदम विभाग की स्थापना हुई थी सन 2016 में। एक नवंबर 1956 को निम्नलिखित में से किसने मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री के रूप में पदभार ग्रहण किया था? तो मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे पंडित रविशंकर शुक्ल। पंडित रविशंकर शुक्ल मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। इसके बारे में और चीज़ देखिए, सीएम से रिलेटेड अन्य फैक्ट देखते हैं हम। तो मध्य प्रदेश के प्रथम सीएम कौन हो गए? मध्य प्रदेश के प्रथम सीएम हो गए पंडित रविशंकर शुक्ल। मध्य प्रदेश की प्रथम महिला सीएम कौन थी? तो मध्य प्रदेश की प्रथम महिला सीएम थी श्रीमती, मतलब जो बनी थी वह थी सुश्री उमा भारती। सुश्री उमा भारती मध्य प्रदेश की पहली महिला सीएम थी। और मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी सीएम कौन बने? तो मध्य प्रदेश के पहले आदिवासी सीएम बने श्री राजा नरेश चंद्र। राजा नरेश चंद्र और ये वे व्यक्ति हैं जो सबसे कम समयावधि के लिए भी मध्य प्रदेश के सीएम रहे। जो सबसे कम समय मध्य प्रदेश के सीएम रहे उनका नाम क्या है? राजा नरेश चंद्र। और ये ही प्रथम आदिवासी सीएम भी थे। अब हम देखते हैं कि मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन कितनी बार लगा। तो मध्य प्रदेश में राष्ट्रपति शासन तीन बार लगा। ये तीन अवधि कब कब लगी? तो पहली बार लगा था सन 1977 में, दूसरी बार लगा था सन 1980 में और तीसरी बार लगा था उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे में। अब ये तो याद हो गया कि तीन बार राष्ट्रपति शासन लगा सतहत्तर, अस्सी और बयानवे में, पर किसके शासनकाल या जब उस समय मुख्यमंत्री कौन थे? तो उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर के समय जब राष्ट्रपति शासन लगा उस समय हमारे मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री थे श्री श्याम चरण शुक्ल, श्री श्याम चरण शुक्ल। और 1980 और उन्नीस सौ दोनों ही समय जब राष्ट्रपति शासन लगा तो हमारे मुख्यमंत्री थे श्री सुंदरलाल पटवा, श्री सुंदरलाल पटवा। अब जब बयानवे तिरानवे में राष्ट्रपति शासन लगा उस समय सीएम थे सुंदरलाल पटवा, और राष्ट्रपति शासन जैसे ही हटा उसके बाद जब चुनाव हुए तो हमारे मुख्यमंत्री चुने गए श्री दिग्विजय सिंह, जो कि 10 सालों तक मुख्यमंत्री रहे। ये तिरानवे से सन 2003 तक मुख्यमंत्री रहे। फिर 2003 में बीजेपी की गवर्नमेंट बनी और मध्य प्रदेश की मुख्यमंत्री बनी पहली महिला सीएम, जिनका नाम था सुश्री उमा भारती, जो कि 2003 से 2004 तक मुख्यमंत्री रही। फिर इनके बाद हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री बने श्री बाबूलाल गौर, जो कि 2004 से 2005 तक के लिए मुख्यमंत्री बने। फिर 2005 से लगातार 2000 जब चुनाव हुए सन 2018 में, तो 2018 तक मुख्यमंत्री रहे श्री शिवराज सिंह चौहान। श्री शिवराज सिंह चौहान के बाद मुख्यमंत्री बने श्री कमलनाथ। कमलनाथ रहे 2018 से 2020 तक और 2018 से 2020 तक कमलनाथ मुख्यमंत्री रहे। कमलनाथ के बाद फिर मार्च 2020 में मुख्यमंत्री बने हमारे श्री शिवराज सिंह चौहान, जो कि वर्तमान में मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री भी हैं। और सर्वाधिक समय तक जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे वे शिवराज सिंह चौहान ही हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जिला मध्य प्रदेश के गिर्द क्षेत्र में आता है? तो आपको ये बताना है कि मध्य प्रदेश के गिर्द क्षेत्र में आने वाला जिला कौन सा है। तो इसका आंसर होगा भिंड भी गिर्द क्षेत्र में आता है, ग्वालियर भी गिर्द क्षेत्र में आता है, शिवपुरी भी गिर्द क्षेत्र में आता है। तो सही आंसर है उपयुक्त सभी, मतलब कि ये सारे तीनों ही जिले किस रीजन में आते हैं, गिर्द रीजन में। और एक और जिला है जो कि गिर्द रीजन में आता है, जो इस ऑप्शन में नहीं दिया है, उसका नाम है श्योपुर। तो कुल मिला के कितने जिले हैं जो कि गिर्द रीजन में आते हैं? कुल चार जिले हैं मध्य प्रदेश के अंतर्गत। इसका सॉल्यूशन देखते हैं डिटेल में कि मध्य प्रदेश में कुल कितने ज़िले हैं। तो मध्य प्रदेश में चार ज़िले हैं जो कि गिर्द रीजन में आते हैं। और गिर्द रीजन को वर्तमान में किस नाम से जानते हैं? तो वर्तमान में गिर्द रीजन को ग्वालियर क्षेत्र के नाम से जाना जाता है, जिसके अंतर्गत चार जिले आते हैं। ये चार जिलों के नाम क्या क्या हैं? तो गिर्द क्षेत्र को एक अन्य नाम से भी जानते हैं, वो अन्य नाम क्या है? गोप क्षेत्र। गोप क्षेत्र या वर्तमान में ग्वालियर क्षेत्र, इसके अंतर्गत चार जिले आते हैं जिनके नाम है भिंड, ग्वालियर, शिवपुर और शिवपुरी। भिंड, ग्वालियर, श्योपुर और शिवपुरी, मुरैना इसके अंतर्गत नहीं आता है। तवा, देनवा, शक्कर निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदियां हैं? तो तवा, देनवा, शक्कर ये सहायक नदियां हैं किस नदी की? नर्मदा नदी की। इसका सही आंसर हो जाएगा नर्मदा नदी की सहायक नदियां हैं तवा, देनवा और शक्कर। अब हम नर्मदा नदी के बारे में देखते हैं। तो नर्मदा नदी मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी में नदी है, जिसकी लंबाई कुल कितनी है? तो तवा नदी की नर्मदा नदी की लंबाई है तेरह सौ बारह किलोमीटर, ये उसकी कुल लंबाई है। इसमें से जो मध्य प्रदेश में प्रवाहित होने वाली लंबाई है या जो मध्य प्रदेश में इसका जो बहाव क्षेत्र है उसकी कुल लंबाई कितनी है, तो एक हज़ार सतहत्तर किलोमीटर लंबी मध्य प्रदेश में होकर बहती है। यह मध्य प्रदेश के कुल पंद्रह जिलों से होकर गुजरती है। मतलब मध्य प्रदेश से कितने जिलों से नर्मदा नदी निकलती है, तो पंद्रह जिलों से। नि, निकलती कहाँ से है, तो नर्मदा नदी निकलती है अमरकंटक में। अमरकंटक आता है अनूपपुर जिले से और खंबात की खाड़ी, खंबात की खाड़ी में इसका अवसान हो जाता है। अब कुल सहायक नदियाँ कितनी हैं, तो नर्मदा नदी की सहायक नदियाँ हैं इकतालीस, जिसमें से बाईस नदियाँ बाईं ओर से मिलती है और उन्नीस नदियाँ दाईं ओर से नर्मदा नदी में मिलती हैं। अब इनकी सहायक नदियों को देखते हैं तो एक पहली सहायक नदी है हथिनी, मान, चोरल, कोलार, बारना और हिरण। हथिनी, मान, चोरल, कोलार, बारना और हिरण, ये सभी नर्मदा नदी की सहायक नदियाँ हैं। आपको ध्यान रखना है बाईस नदी बाईं ओर से और उन्नीस नदी दाईं ओर से नर्मदा नदी में मिलती हैं। अब दूसरी ओर इधर गोई, कुंडा, सुक्ता, छोटी तवा, तवा, शक्कर, शेर और थावर और बंजर, ये भी नर्मदा नदी की सहायक नदियाँ हैं। तो आप नाम बहुत ही ईजी नाम है, हथिनी, मान, चोरल, कोराल, कोलार, बारना, हिरण, गोई, कुंडा, सुक्ता, छोटी तवा, तवा, शक्कर, शेर, बंजर, थावर। तो ये सब जानवरों के नाम वाली जितनी भी नदियाँ हैं वे नर्मदा नदी की सहायक नदी हैं। फिर मध्य प्रदेश में किस शहर में सरकारी अफीम और उपचार कारखाना स्थित है? आपको बताना है कि मध्य प्रदेश के किस शहर में सरकारी अफीम और उपचार कारखाना स्थित है। तो इसका सही आंसर है नीमच। मध्य प्रदेश के नीमच में सरकारी अफीम और उपचार कारखाना स्थित है, एल्कलॉइड फैक्ट्री भी जिसे कहते हैं। अब इसका डिस्क्रिप्टिव देखते हैं, डिस्क्रिप्शन। तो G O F government opium and alkaloid factory इसका फुल फॉर्म है, जिसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। इसी के द्वारा जो सर, सरकारी अफीम और उपचार कारखाना है मध्य प्रदेश में वो संचालित किया जाता है। और यह भारत का दूसरा अफीम प्रसंस्करण और एल्कलॉइड फैक्ट्री है, जो कि कहाँ पे स्थापित की गई थी? यह स्थापित की गई थी नीमच में, और नीमच की एल्कलॉइड फैक्ट्री की स्थापना की गई थी। यह भारत की दूसरी फैक्ट्री थी। इसकी स्थापना एक अप्रैल सन उन्नीस सौ पैंतीस को की गई थी। एक अप्रैल सन उन्नीस सौ पैंतीस को इसकी स्थापना की गई थी। अब दो इंपॉर्टेंट चीज़, मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम और मध्य प्रदेश लघु उद्योग विकास निगम, इसकी स्थापना किस वर्ष हुई? तो जो मध्य प्रदेश लघु उद्योग विकास निगम था इसकी स्थापना की गई सन उन्नीस सौ इकसठ में, और मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम इसकी स्थापना की गई उन्नीस सौ पैंसठ में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम में पूछा जाता है, लघु उद्योग विकास निगम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ इकसठ में। और मध्य प्रदेश औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ में। एल्कलॉइड फैक्ट्री नीमच में स्थापित है, जिसकी स्थापना सन उन्नीस सौ पैंतीस में की गई और यह भारत की दूसरी अफीम प्रसंस्करण और एल्कलॉइड फैक्ट्री है।
रूडयार्ड किपलिंग की विख्यात पुस्तक जंगल बुक किस जंगल पर आधारित है? तो जो रूडयार्ड किपलिंग है उसकी बुक है जंगल बुक, ये किस जंगल या किस राष्ट्रीय उद्यान पर आधारित है? तो इसका सही आंसर है पेंच राष्ट्रीय उद्यान पर आधारित है। रूलियार्ड रूडयार्ड किपलिंग की बुक किस किस जंगल पर आधारित है? ये आधारित है पेंच राष्ट्रीय उद्यान पर। तो जो पेंच राष्ट्रीय उद्यान है इसका एक अन्य नाम है प्रियदर्शनी उद्यान। प्रियदर्शनी उद्यान, इंदिरा प्रियदर्शनी उद्यान इसका नाम है। क्षेत्रफल है इसका दो सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर। इसे मोगली लैंड के नाम से भी जाना जाता है। और ध्यान रखना कि जंगल बुक किसके द्वारा लिखी गई है? जंगल बुक लिखी गई है रूडयार्ड किपलिंग के द्वारा। अब बात कर लेते हैं इसका विस्तार। तो ये दो जिलों में फैला हुआ है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान सिवनी और छिंदवाड़ा। पेंच राष्ट्रीय उद्यान सिवनी और छिंदवाड़ा में फैला हुआ है। इसकी स्थापना 1975 में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में हुई और प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था सन उन्नीस सौ बयानवे में। पेंच राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ पचहत्तर में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में घोषित हुआ और उन्नीस सौ बयानवे में प्रोजेक्ट टाइगर के रूप में इसे शामिल किया गया। अब राष्ट्रीय उद्यान देखें तो सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का कौन सा है? मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान, जो कि 945 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला है और मंडला जिले में है। इसका, इसकी स्थापना 1955 में हुई थी और सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान, जिसका क्षेत्रफल है जीरो दशमलव सत्ताईस वर्ग किलोमीटर, जो कि घुघुआ डिंडोरी में स्था-, स्थापित किया गया है और इस, इसकी स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ अड़सठ में। तो सबसे बड़ा है कान्हा किसली, जो 1955 में स्थापित किया गया, मंडला जिले में है, इसका क्षेत्रफल है 940 वर्ग किलोमीटर। और सबसे छोटा जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है, जिसका क्षेत्रफल है जीरो दशमलव सत्ताईस वर्ग किलोमीटर, जो कि घुघुआ डिंडोरी जिले में स्थापित है और इसकी स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ अड़सठ में। अब हम बात करें मध्य प्रदेश के अभ्यारण्य की, तो जो मध्य प्रदेश का अभ्यारण्य है सबसे छोटा और सबसे बड़ा, तो सबसे बड़ा अभ्यारण्य है नौरादेही अभ्यारण्य, जो कि सागर में स्थापित किया गया है। इसका क्षेत्रफल है ग्यारह सौ चौरानवे वर्ग किलोमीटर। और सबसे छोटा जो अभ्यारण्य है उसका नाम है रालामंडल अभ्यारण्य, जो कि दो दशमलव तीन किलोमीटर वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल एरिया में फैला है और ये इंदौर में है। अब मध्य प्रदेश का एकमात्र अभ्यारण्य जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में भी शामिल किया गया है उसका नाम है रातापानी। और रातापानी अभ्यारण्य ऐसा एकमात्र अभ्यारण्य है जिस जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। इसे रायसेन में स्थापित किया गया है, स्थापित है और इसकी स्थापना हुई थी सन 2010 में। तो राज्य रातापानी अभ्यारण्य एकमात्र अभ्यारण्य जो कि प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है, यह रायसेन में स्थापित है और इसकी स्थापना 2010 में की गई थी। अभ्यारण्य सबसे बड़ा नौरादेही और सबसे छोटा रालामंडल। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिए जाने वाले विक्रम पुरस्कार की पुरस्कार राशि कितनी है? वैसे आपने करंट में एक न्यूज़ सुनी होगी, जुलाई में आई थी कि मध्य प्रदेश सरकार ने सभी पुरस्कारों की राशि दोगुनी कर दी गई है विक्रम, एकलव्य और विश्व विश्वामित्र पुरस्कार की। किंतु अभी हमें यही याद रखना है कि विक्रम पुरस्कार की राशि कितनी है। तो वर्तमान में विक्रम पुरस्कार की राशि थी एक लाख रुपए। एक लाख रुपए है इन पुरस्कारों की राशि।
तो इसका सही आंसर है कि मध्य प्रदेश में विक्रम पुरस्कार की राशि कितनी है? एक लाख रुपए। अब विक्रम पुरस्कार क्या होते हैं? तो विक्रम पुरस्कार हैं खेल के क्षेत्र में दिए जाने वाला एक प्रमुख पुरस्कार और खेल दिवस आता है उनतीस अगस्त को। और मध्य प्रदेश में जो खेल पुरस्कार हैं वो कौन कौन से हैं? तो एक सबसे फेमस खेल पुरस्कार है जिसका नाम है विक्रम पुरस्कार। इसे 1990 से प्रारंभ किया गया और इसमें एक लाख रुपए पुरस्कार राशि दी जाती है। और विक्रम पुरस्कार किसे दिया जाता है? विक्रम पुरस्कार मध्य प्रदेश के सर्वोत्तम या श्रेष्ठ खिलाड़ी को दिया जाता है जिसकी आयु 19 साल से अधिक हो। तो 19 साल से अधिक आयु वाले खिलाड़ियों को विक्रम पुरस्कार दिया जाता है। पुरस्कार की राशि एक लाख रुपए है। अब विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है? तो एक कोच को दिया जाता है, इसकी राशि भी एक लाख रुपए है। खेल प्रशिक्षक को दिया जाता है, उन्नीस सौ चौरानवे से प्रारंभ हुआ। फिर है एक एकलव्य पुरस्कार। एकलव्य पुरस्कार उन्नीस सौ चौरानवे से प्रारंभ हुआ और यह उन खिलाड़ियों को दिया जाता है जिनकी उम्र 19 साल से कम हो और इसकी राशि पचास हज़ार है। तो तीन पुरस्कार हैं खेल से रिलेटेड। एक तो श्रेष्ठ खिलाड़ियों को विक्रम पुरस्कार देंगे, कोच को विश्वामित्र पुरस्कार और युवा खिलाड़ियों को देते हैं एकलव्य पुरस्कार। इसकी राशि भी पता होनी चाहिए, कब से शुरू हुए ये भी ध्यान रखना है। तो जो विक्रम पुरस्कार है ये नब्बे में शुरू हुआ, बाकी दोनों उन्नीस सौ चौरानवे में प्रारंभ हुए। नब्बे में प्रारंभ हुआ विक्रम पुरस्कार और बाकी दोनों पुरस्कार प्रारंभ हुए थे सन उन्नीस सौ चौरानवे में। अब एक फेमस पुरस्कार है श्री प्रभाष जोशी पुरस्कार। तो जो फेमस प्रभाष जोशी पुरस्कार है यह किस खेल के क्षेत्र में दिया जाता है? यह दिया जाता है मलखम्ब में श्रेष्ठ खिलाड़ी को। यह प्रारंभ हुआ था दस अप्रैल सन 2013 से। इसकी पुरस्कार की राशि भी एक लाख रुपए ही है। और मलखम्ब क्या है? मलखम्ब मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है और यह राजकीय खेल घोषित किया था सन 2013 में। और जिस समय राजकीय खेल घोषित किया उसी समय मध्य प्रदेश में श्री प्रभाष जोशी पुरस्कार प्रारंभ कर दिए गए थे। मलखम्ब में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए पुरस्कार दिया जाता है। अब खेल अकादमी से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और इस बार पीएससी में भी आया था कि मध्य प्रदेश में तीरंदाजी अकादमी कहाँ है और इसी स्लाइड से रिलेटेड शायद मध्य प्रदेश में विश्वामित्र पुरस्कार के बारे में भी पूछा था पीएससी के पेपर में। तो मध्य प्रदेश की खेल अकादमी, हम सिर्फ दो शहर की प्रमुख खेल अकादमियों को देख लेते हैं, एक उज्जैन, तो उज्जैन में एक तो मलखम्ब अकादमी है और जिम्नास्टिक। तो मध्य प्रदेश मलखम्ब प्रशिक्षण संस्थान और जिम्नास्टिक प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पे है? तो ये दोनों ही स्थित है उज्जैन में। और जबलपुर के बारे में, तो जबलपुर में एक तीरंदाजी, साइकिलिंग और वेट लिफ्टिंग, तीरंदाजी, साइकिलिंग और वेट लिफ्टिंग तीनों की ही अकादमी कहाँ पे है? तो यह है जबलपुर में। क्या क्या पढ़ा हमने कि खेल अकादमी देखी जबलपुर की और उज्जैन की। उज्जैन में है मलखम्ब और जिम्नास्टिक, और तीरंदाजी, साइकिलिंग और वेट लिफ्टिंग है जबलपुर में। मध्य प्रदेश के किस क्षेत्र में मुमताज महल का देहांत हुआ था? तो मुमताज महल का देहांत हुआ था बुरहानपुर में। सही आंसर है बुरहानपुर। बुरहानपुर में मुमताज महल का निधन हुआ था। अब देखते हैं कि मुमताज महल कौन थी। तो मुमताज महल सभी को पता है कि शाहजहाँ की बीवी थी। मुमताज महल का विवाह हुआ था शाहजहाँ से सन 1612 में और इनकी मृत्यु हुई थी बुरहानपुर में सन 1631 में इनकी मृत्यु हो गई थी। इनका जो ओरिजिनल नाम है वह था अर्जुमंद बानो बेगम।
अर्जुमंद बानो बेगम मुमताज़ महल का वास्तविक या सही नाम था, बाद में इनका नाम मुमताज़ महल हो गया और इनका जो जन्म हुआ था वह हुआ था आगरा में। तो इसके अलावा जो फेमस क्वेश्चन पूछा जाता है, ये पूछते हैं कि इनके मकबरे या समाधि कहाँ पे है। तो हम देख लेते हैं ग्वालियर की। ग्वालियर में चार प्रमुख समाधियाँ या मकबरे हैं। तो पहला तानसेन की समाधि है ग्वालियर में, मोहम्मद गौस का मकबरा है ग्वालियर में, लक्ष्मीबाई की समाधि और लक्ष्मीबाई की सहायिका जिनका नाम है झलकारी बाई, इनकी समाधि भी ग्वालियर में स्थापित की गई है। और बुरहानपुर में जिनका देहांत हुआ था उसका नाम क्या है? मुमताज़ महल। इसी के अलावा बुरहानपुर में एक और मकबरा है जिनका नाम है दौलत खां लोधी का मकबरा। दौलत खां लोधी का मकबरा भी बुरहानपुर में स्थित है। तो दो मकबरे, एक तो दौलत खां लोधी का और मुमताज़ महल, दोनों ही स्थित है कहाँ पर? बुरहानपुर में। और चार हमने पढ़े, तानसेन की समाधि, मोहम्मद गौस का मकबरा, लक्ष्मीबाई की समाधि और झलकारी बाई की समाधि, यह स्थित है ग्वालियर में। वर्तमान में मध्य प्रदेश में विधानसभा की सीटें कितनी हैं? तो विधानसभा सीटों की संख्या मध्य प्रदेश में है 230। इसका सही आंसर होगा 230। विधानसभा सीटों की संख्या मध्य प्रदेश में है 230। इसके बारे में डिटेल देखिए। अब आपको पता होगा, पहले हम बुक में पढ़ते थे कि मध्य प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या है 230 प्लस एक, एक होता था एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए। तो जो एक एंग्लो इंडियन समुदाय के लिए सीट होती थी उसको अब ख़त्म कर दिया है। अब वर्तमान में कुल 230 विधानसभा सीटें ही हैं और जो एक एंग्लो इंडियन की थी उसे समाप्त कर दिया गया है एक सौ चारवें संविधान संशोधन द्वारा। तो संविधान संशोधन नंबर 104 जो कि 2022 2020 के अनुसार एक जो कि एंग्लो इंडियन समुदाय की सीट थी उसे अब समाप्त कर दिया गया है। अब विधानसभा विधानसभा में सीटों की संख्या पहले 320 थी और वर्तमान में 230 हो गई। मतलब विभाजन से पूर्व मध्य प्रदेश में कुल दो सौ तीन सौ बीस विधानसभा सीटें होती थी, जो कि अब 230 हो गई हैं, जिसमें से एसटी की सैंतालीस और एससी की 36 सीटें हैं। और लोकसभा सीटों की संख्या पहले थी 40, जो कि वर्तमान में 29 हो गई है। 29 को भी हम जब एसटी और एससी में बांटेंगे तो एसटी की संख्या होगी 6 और एससी की 4। राज्यसभा सीटें पूर्व में थी 16, वर्तमान में 11 राज्यसभा सीटें मध्य प्रदेश में हैं। अब चार एसटी की सीटें कौन कौन सी हैं? तो भिंड, टीकमगढ़, उज्जैन, देवास, ये एसटी की सीटें हैं। और एससी की सीटें रतलाम, खरगोन, धार, बैतूल, शहडोल और मंडला, ये एससी की सीटें हैं। एसटी और एससी की सीटें, एससी की चार हैं, एससी एसटी की छः हैं। तो एससी चार वाली भिंड, टीकमगढ़, उज्जैन, देवास हैं। मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले में सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि है? तो सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि इस ऑप्शन के अनुसार है उज्जैन। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक कृषि योग्य भूमि आती है उज्जैन जिले में।
हम यहाँ पे देखते हैं अन्य फैक्ट, तो सर्वाधिक सिंचित जिला मध्य प्रदेश का कौन सा है? सर्वाधिक सिंचित जिला क्षेत्रफल के अनुसार है होशंगाबाद और न्यूनतम सिंचित जिला है मध्य प्रदेश का डिंडोरी। ये क्षेत्रफल के अनुसार हम बात कर रहे हैं तब कि सर्वाधिक सिंचित जिला क्षेत्रफल अनुसार है होशंगाबाद और सर्वाधिक न्यूनतम सिंचित जिला क्षेत्रफल अनुसार है डिंडोरी। अब प्रमुख सिंचाई परियोजना, तो चार प्रमुख सिंचाई परियोजना मध्य मध्य प्रदेश में प्रारंभ की गई थी। एक तो बलराम तालाब योजना जो कि 2007 में प्रारंभ हुई, खेत तालाब योजना ये भी 2007 में प्रारंभ हुई, तो बलराम और खेत तालाब दोनों ही 2007 में प्रारंभ हुई और जल अभिषेक योजना 2006 से प्रारंभ की गई। फिर मध्य प्रदेश कृषि अभी, अब ये कन्फ्यूज़न वाले दो संस्थान के नाम हैं, वो एक साथ लिख दिए हैं मैंने, आपको याद रहेंगे कि मध्य प्रदेश कृषि अभियांत्रिकी संस्थान कहाँ है। तो मध्य प्रदेश कृषि अभियांत्रिकी संस्थान है भोपाल में और मध्य प्रदेश कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालय कहाँ है, यह है जबलपुर में। कृषि अभियांत्रिकी संस्थान है भोपाल में और कृषि अभियांत्रिकी महाविद्यालय जबलपुर में। निम्न में से कौन सी नदी परियोजना बेतवा नदी पर मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश सरकार की संयुक्त परियोजना है? तो एक तो बेतवा नदी पे है और मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है, उसका नाम आपको बताना है। तो इसका सही आंसर है राजघाट परियोजना। राजघाट परियोजना मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है राजघाट परियोजना। इसके बारे में अन्य चीज़ें देखिए तो राजघाट परियोजना, इसका अन्य नाम है रानी लक्ष्मीबाई परियोजना, जो कि बेतवा नदी पर स्थापित है और यह मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश दोनों को ही लाभान्वित करती है। और कुल ऐसी तीन परियोजना हैं जो कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। उन तीन के नाम कौन कौन से हैं? तो पहली हो गई राजघाट परियोजना, दूसरी है उर्मिल परियोजना जो कि उर्मिल नदी पे है, और सेकंड है केन परियोजना जो कि बेतवा नदी पे। तो एक तो दो परियोजना केन और राजघाट दोनों ही बेतवा नदी पे हैं और उर्मिल जो कि उर्मिल नदी पे है। ये तीनों ही परियोजना मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। फिर उर्मिल परियोजना है छतरपुर में और केन परियोजना है छतरपुर और पन्ना दोनों ही जिलों को लाभान्वित करती है। अब हम पढ़ते हैं ऐसी परियोजना जो कि चार चार राज्यों की है। तो चार राज्य हैं मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र। इन चारों राज्यों की एक संयुक्त परियोजना है जिसका नाम है सरदार सरोवर परियोजना, जो कि नर्मदा नदी पर स्थापित है और नर्मदा नदी पर जो बांध बना है वो बना है केवड़िया नवागांव में। नवागांव केवड़िया में बांध बना है और चार राज्य हैं मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान और महाराष्ट्र। अब एक ऐसी परियोजना भी है जो तीन राज्यों की संयुक्त परियोजना है। ये तीन राज्य हैं मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार, और परियोजना का नाम है बाण सागर परियोजना जो कि सोन नदी पर है और बांध बना है देवलोन शहडोल में। तो मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और बिहार की संयुक्त परियोजना जिसका नाम है बाण सागर परियोजना। बाण सागर परियोजना है सोन नदी पर और सोन नदी पर जो बांध बना है इस परियोजना के अंतर्गत वह बना है देवलोन शहडोल जिले के अंतर्गत।
मध्य प्रदेश में किस नदी पर सबसे अधिक संख्या में परियोजनाएँ बनी हैं? तो मध्य प्रदेश में सर्वाधिक संख्या में जिस नदी पर परियोजनाएँ बनी हैं उस नदी का नाम है नर्मदा। नर्मदा नदी पर सर्वाधिक संख्या में परियोजनाएँ बनाई गई हैं। तो इसके बारे में डिटेल देखते हैं। मध्य प्रदेश की जो नर्मदा नदी है इसमें कुल ग्यारह बड़ी, नौ मध-, उन्नीस मध्यम आकार की और एक हज़ार से अधिक छोटी परियोजनाएँ बनाई गई हैं। यह मध्य यह देश की पांचवी सबसे बड़ी लंबी नदी है। और अन्य नदियाँ कौन सी है जो मध्य प्रदेश में बहने वाली नर्मदा से बड़ी हैं? तो पहली गंगा, गोदावरी, कृष्णा और यमुना, ये चार नदियाँ हैं जो कि नर्मदा नदी से बड़ी हैं और देश में प्रवाहित होती हैं। अब मध्य प्रदेश में लंबाई के अनुसार नदियों का क्या क्रम है? तो मध्य प्रदेश में लंबाई के अनुसार नदियों का क्रम यह है कि सबसे बड़ी नर्मदा, फिर चंबल, फिर सोन, फिर ताप्ती, फिर बेतवा। बेतवा का नाम बेत्रवती भी है, चंबल का नाम चरमावती या धर्मावती भी है और सोन नदी का नाम है स्वर्ण या सुभागदी, स्वर्ण या सुभागदी इसका नाम है। फिर हम देखते हैं कि नर्मदा नदी के अन्य नाम क्या क्या हैं। तो नर्मदा नदी को रामायण में रेवा कहा गया है, इसका नाम सोमोदेवी भी है, मेकलसुता भी कहा गया है, संकरी भी कहा है, नामादोष कहा है टॉलमी ने। तो नर्मदा नदी को नामोदोष कहते हैं टालमी, जो कि एक प्रमुख भूगोल वेदता थे। फिर अपवाह क्षेत्र, तो नर्मदा नदी का अपवाह क्षेत्र है वृक्षा प्रणाली का, और नर्मदा नदी ज्वार नद मुख का निर्माण अर्थात एस्चुरी का निर्माण करती है। एक अन्य नदी जो कि ज्वार ज्वार नद मुख या एस्चुरी का निर्माण करती है उसका नाम है ताप्ती, जो कि बैतूल से निकलती है और यह भी खंबा अरब सागर में जाकर मिल जाती है। ताप्ती मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा का निर्माण करती है और ताप्ती नदी के बारे में यह कहा जाता है कि यह सूर्य की पुत्री थी, इसी कारण इनका नाम ताप्ती पड़ा। मध्य प्रदेश की प्रथम नदी घाटी बहुउद्देशीय परियोजना कौन सी थी? तो मध्य प्रदेश की प्रथम नदी घाटी बहुउद्देशीय परियोजना थी उन्नीस सौ तिरपन चौवन में स्थापित चंबल घाटी परियोजना। आपसे पूछा जाए मध्य प्रदेश की पहली बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना कौन सी थी? तो वह थी चंबल घाटी परियोजना, जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ तिरपन चौवन में। मध्य प्रदेश की लंबी नदियाँ नर्मदा, चंबल, सोन, ताप्ती और बेतवा। बेतवा का नाम बताया मैंने वेत्रवती। सोन नदी का नाम है स्वर्ण या सुभागदी। चरमावती और धर्मावती नाम है चंबल नदी के। फिर नर्मदा नदी ज्वार ज्वारनाथ मुख बनाती है। एक अन्य नदी जो ज्वारनाथ मुख बनाती है उसका नाम है ताप्ती, जो कि बैतूल से निकलती है। इसका अर्थ होता है सूर्य की पुत्री। और ताप्ती नदी दक्षिणी सीमा का निर्माण भी करती है। और परियोजनाएं कितनी हैं? तो ग्यारह बड़ी, उन्नीस मध्यम और एक हज़ार से अधिक छोटी परियोजनाएं शामिल है। यह देश की पांचवी सबसे बड़ी लंबी नदी है। मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव कौन थे? तो मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव थे Shri H S Kamath. Shri H S Kamath Madhya Pradesh के प्रथम एच एस कामत मध्य प्रदेश के प्रथम मुख्य सचिव थे।
इसके बारे में अन्य फैक्ट देखें तो मुख्य सचिव होता क्या है? तो मुख्य सचिव राज्य में कार्यरत लोक सेवकों में प्रशासनिक दृष्टि से सर्वोच्च पद, मतलब मध्य प्रदेश में जितने भी लोक सेवक कार्यरत कर रहे हैं प्रशासनिक दृष्टि से उसमें सबसे सर्वोच्च पद देखें तो वो मुख्य सचिव का होता है। और वर्तमान में कौन है? वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव हैं श्री इकबाल सिंह बैंस। श्री इकबाल सिंह बैंस मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्य सचिव हैं। अब मुख्य सचिव जो कि लोक सेवकों में प्रशासनिक दृष्टि से सर्वोच्च पद है, यह राज्य प्रशासन का किंग पिन भी कहा जाता है। तो मुख्य सचिव को क्या कहते हैं? मुख्य सचिव को राज्य प्रशासन का किंग पिन कहा जाता है। मध्य प्रदेश के पहले तो हो गए एच एस कामत और दूसरे कौन थे? तो दूसरे मुख्य सचिव थे श्री आर पी नरोन्हा, जिनके नाम पर भोपाल में प्रशासनिक अकादमी स्थापित की गई है। आर पी नरोन्हा के नाम पर नरोन्हा प्रशासनिक अकादमी है जो कि भोपाल में स्थापित की गई है। ये मध्य प्रदेश के दूसरे मुख्य सचिव थे। वर्तमान में मुख्य सचिव हैं मध्य प्रदेश के श्री इकबाल सिंह बैंस। श्री इकबाल सिंह बैंस मध्य प्रदेश के वर्तमान में मुख्य सचिव हैं। पहली महिला मुख्य सचिव कौन थी? तो पहली महिला मुख्य सचिव थी निर्मला बुच। निर्मला बुच मध्य प्रदेश की पहली महिला मुख्य सचिव थी। अब हम क्रम देख लेते हैं कि इकबाल सिंह बैंस, इकबाल सिंह बैंस के पहले थे श्री एम गोपाल रेड्डी। श्री एम गोपाल रेड्डी, इनके पहले थे श्री सुधीर रंजन मोहंती और उनके पहले थे श्री बसंत प्रताप सिंह। तो क्रम देख लीजिए, बसंत प्रताप सिंह बने, बसंत प्रताप सिंह के बाद सुधीर रंजन मोहंती, फिर एम गोपाल रेड्डी और वर्तमान में है हमारे श्री इकबाल सिंह बैंस। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? तो मध्य प्रदेश का राजकीय खेल है मलखम्ब। मध्य प्रदेश का राजकीय खेल कौन सा है? मलखम्ब। और इसकी घोषणा कब की गई थी? मध्य प्रदेश का राजकीय खेल मलखम्ब, इसकी घोषणा सन 2013 में की गई थी। और इसी के सम्मान में या इन्हीं खेलों के लिए श्री प्रभाष जोशी के नाम से, श्री प्रभाष जोशी के नाम से एक पुरस्कार प्रारंभ किया जिसका नाम था श्री प्रभाष जोशी सम्मान। और यह दिया जाता है किस खेल के लिए? यह दिया जाता है मलखम्ब खेल के लिए। यह भी 2013 से प्रारंभ किया गया था। और मलखम्ब अकादमी कहाँ स्थित है? तो मलखम्ब अकादमी स्थित है उज्जैन में, यहीं पे जिम्नास्ट अकादमी भी स्थित है। आज के लेक्चर में इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चनों को या अगले क्वेश्चन की जो श्रृंखला है उसको नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। Thank you.